पक्षिम बंगाल के बीरभूम जिले में एक इंसानियत को जबजोर कर देने वाली खबर सामने आई है जहां लोगों ने जादू टोना के शक में दो महिलाओं की पीट पीट कर हत्या कर दे बरबरता के बाद गाउवालों ने महिलाओं के शबों को नहर में फेक दिया नहर में शब मिलने के बाद हरकम मच गया था जिसके बाद पुलिस को पूरे मामले की सूच ना दिगए पुलिस ने इस मामले में 15 लोगों को गिरफतार किया है फिलहाल पूरे मामले की जाच की जारी है मृतिका लोदगी किसकू और डॉली सोरेन के परिवार के सदस्यों ने आरोप लगाया कि उन्हें रात में कुछ लोगों ने घरों से बाहर बुलाया और रसीयों से बाहनने के बाद लाठीयों से बीटा लोत के किस्सू की वेटी रानी किस्कू ने बताया कि मेरे चुचेरे भाई और अने गरामीनों ने मेरी माँ को भर से बाहर कीच लिया मेरे दो भाई घर से बाहर थे ऐसे लिए हम उनको बचा नहीं सके जानकारी के मताबे के पूरा मामला बीरभूम जिले के मयोरेशर पुलिस थाना छेतर के हरिस राग गाउं का है पुलिस को सूचना मिली कि गाउं के पास बनी नहर में दो महिलाओं के शब पड़े हुए है पुलिस ने जब जाकर महिलाओं के शबों को बाहर निकाला महिलाओं की पहचान लोटकी किस्कू और डॉली सोरेन के रूप में हुई महिलाओं की शिनागत होने के बाद पुलिस ने परीजनों से पूश्टाज की जिसमें कई चौकाने वाली बाते सामने आए पुलिस अधिकारियों का इस मामले पर कहना है कि पूरा मामला जादू टोना करने के शक का मामला लग रहा है हाला कि पुलिस ने ये भी कहा है कि इन हत्याओं के पीछे कोई और भी बज़े हो सकती है पुलिस फिलहाल मामले की जांच में जुटी है पुलिस ने मृतका के परीजनों के बयानों के अधार पर केस दर्च किया है पुलिस ने अभी तक 15 लोगों को गिरफतार किया है पुलिस ने मृतकाओं के शवों को पोसमातम के लिए भेजा है इसके बाद परीजनों को सुपुद्र किया जाएंगे पुलिस ने बताया कि उसे भीड द्वारा पिटाई की एक वीडियो क्लिप भी मिली है और फुटेज का विशलेशन किया जा रहा है पुलिस के मताबिक गिरिफतार किये गए 15 आरोपियों को रामपूर हाट में के अतरिक्त मुख्य न्यायक मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश किया गया करिफतार आरोपियों में 4 आरोपी एक मृद्वका की रिष्टेदार है जिनने मजिस्ट्रेट अदालत ने 6 दिन के पुलिस हरासत में भेज दिया है पुलिस ने बताया कि आन्नी को अदालत ने 14 दिन की न्याएक हरासत में भेजा है